तारीख 25 अगस्त 2017। इस दिन आपने बाबा gurmeet ram rahim singh को सीबीआई की एक अदालत में दोषी ठहराए जाने की खबर सुनी। अदालत के इस फैसले के बाद राम रहीम के भक्तों की सरेआम गुंडागर्दी भी आपने इस दिन देखी, लेकिन आप शायद अब तक बाबा की उस तिलस्मी गुफा को नहीं देखा होगा जिसके बंद दरवाजे के भीतर बाबा अपने भक्तों के साथ किया करते थे अपनी खास लीला। बाबा का यह खास तिलस्मी गुफा किसी फाइव स्टार होटल से कम नहीं है, किसी राजमहल से इसकी तुलना करना भी गलत नहीं होगा। dera sacha sauda के प्रमुख gurmeet ram rahim singh का तिलस्मी गुफा उसके शीश महल का वो खास हिस्सा है जहां बाबा के रूप में एक पापी अपनी भक्तों के साथ किया करता था अधर्म की लीला। बाबा के इस गुप्त पापलोक में चल रही अधर्म की लीला का यह गुप्त राज राज ही रह जाता अगर उसकी एक भुक्तभोगी भक्त अपना दर्द एक चिट्ठी के जरिए दुनिया को ना बताई होती। और यही एक चिट्ठी आज इस बाबा को कानून का मुजरिम बनाकर सलाखों के पीछे पहुंचा दिया है। बताया जाता है कि इस गुफा का सबसे आलीशान हिस्सा NRI guest house है और गेस्ट हाउस के अंदर ही शानदार स्वीट्स भी बनाया गया है। इसके अलावा गुफा के अंदर हर वो सुविधा मौजूद है जो आलीशान से भी कहीं ज्यादा है। मतलब इस गुफा में हर वो चीज मौजूद है जो किसी राजमहल में होता है। बाबा के इस गुप्त गुफा को लोग बेहद पवित्र जगह मानते थे, लेकिन उसी पवित्र गुफा में बाबा gurmeet ram rahim singh अपनी महिला भक्तों के साथ पिछले कई सालों से गंदा खेल खेलता रहा। गुफा के भीतर राम रहीम के करीब जाने की इजाजत हर किसी को नहीं थी, कुछ खास लोगों को ही उसके अंदर जाने की इजाजत थी। राम रहीम ने ऐसे नियम कायदे तैयार किए थे कि उसके राज बाहर नहीं निकल सकते थे और इसी गुफा में सालों तक दफन रह गई महिलाओं की चीख और सिसकियां। लेकिन वो राज और सिसकियां जब एक गुमनाम चिट्ठी के जरिए लोगों तक पहुंची तो बाबा gurmeet ram rahim singh के पापलोक की वो सारी अधर्म लीला दुनिया के सामने आ गई। रील दुनिया में देश और सृष्टि की सेवा करने के लिए पाप तक करने को तैयार बाबा gurmeet ram rahim असल दुनिया में ऐसा कुकर्म कर डाला कि जिसे आज ढोंगी बाबा कहना तो दूर, उसके लिए बलात्कारी शब्द भी शायद छोटा पड़ जाए। रील दुनिया में अपने आप को इंसान कहने वाला बाबा गुरमीत सिंह रियल लाइफ में ऐसा हैवान निकला जिसकी कल्पना करना भी बेहद मुश्किल है। खैर, असल दुनिया में वो जो पाप किया है उसकी सजा भले ही जमीन की अदालत पर उसे 20 सालों के लिए मिली हो, लेकिन ऊपर की अदालत में उसका हिसाब अभी बाकी है।